नमस्कार। NewsClick के खोज खबर कार्यक्रम में आपका, आप सबका स्वागत है। इस समय हमारे देश में हमारे आपके पैसे से करोड़ों रुपए खर्च करके स्वागत करने का एक पगलाया सा दौर चल रहा है, दिखाई दे रहा है। करोड़ों रुपए खर्च करके अमरीकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप का जिस तरह से स्वागत हो रहा है, उस पर तो बात होनी ही चाहिए। लेकिन साथ ही उधर देखिए, शाहीन बाग में नागरिकता संशोधन कानून, NRC, एनपीआर के विरोध में जो महिलाएँ बैठी हैं, वे किस तरह से सुप्रीम कोर्ट द्वारा जो नियुक्त वार्ताकार हैं, उनका तर्कों से स्वागत कर रही हैं, इस पर भी तवज्जो देनी ज़रूरी है। और उधर माहवारी पीरियड्स के दौरान खाना बनाने वाली महिलाओं को अगले जन्म में बिच यानी कुतिया पैदा होने की बकवास बकने वाले स्वामी नारायण भुज मंदिर के प्रमुख के खिलाफ दिल्ली में पीरियड्स महाभोज आयोजित करने वाली जो महिलाएँ हैं, उनका भी बुलंद ढंग से स्वागत का दौर चल रहा है। एक दिलचस्प बात और, 2014 से देश की कमान थामे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए आधिकारिक तौर पर भले ही देश की राजधानी दिल्ली हो, लेकिन वे अपने तमाम खास विदेशी मेहमानों को Gujarat की राजधानी अहमदाबाद की सैर कराने की ज़रूर ठाने रहते हैं। अमरीकी राष्ट्रपति का भव्य दिव्य स्वागत जिस तरह से अहमदाबाद में करने की पूरी तैयारी है, वह तो हमारे सामने है ही। इससे पहले चीन के राष्ट्रपति जी जिनपिंग के साथ किस तरह से अहमदाबाद में झूला झूला गया, वह नज़ारा हमने देखा। जापान के प्रधानमंत्री को भी वो वहाँ लेकर गए। इजराइल के जो प्रधानमंत्री हैं वह वहाँ गए। संयुक्त राष्ट्र के जो सेक्रेटरी जनरल हैं बैन की मून, वह भी Gujarat में उनके साथ उन्होंने सैर की। यानी अगर आप 2014 से लेकर अब तक देखिए तो लगातार जो प्रधानमंत्री हैं उनका जो विश्वास है वह हमेशा Gujarat और अहमदाबाद की तरफ रहा है। ट्रंप की Gujarat यात्रा जो बमुश्किल कुछ ही घंटे की होगी, उस पर 100 करोड़ से अधिक रुपए का खर्चा आ रहा है। गरीबों को नज़र से दूर करने के लिए सड़क किनारे 6 फीट 7 फीट ऊंची की दीवार बनाई जा रही है और उस पर सुंदर सुंदर पेंटिंग हो रही है। लाखों रुपए के फूल खरीदे जा रहे हैं और भी ना जाने क्या क्या। इन तमाम चीज़ों के विस्तार में हम नहीं जाना चाहते, लेकिन कुछ ऐसे आंकड़े हैं जिन्हें इस समय याद करना बेहद ज़रूरी है।
गरीबी और बेरोजगारी की वजह से प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI का जो प्रिय राज्य है Gujarat, वहां आत्महत्याओं का जो आंकड़ा है वह डराने वाला है। गरीबी की वजह से यहां पर 160 फीसदी से अधिक आत्महत्याएं बढ़ी हैं। जी हां, 162% इंक्रीज हुआ है गरीबी की वजह से आत्महत्या करने वाले लोगों के नंबरों में। यह आंकड़ा मेरा और आपका नहीं है, यह National Crime Records Bureau का है। Gujarat में किसानों के जो हाल हैं ये हमसे छुपे हुए नहीं हैं। वहाँ पर किसान भुखमरी के कगार पर हैं। और बात सिर्फ Gujarat के आंकड़ों की ही नहीं, पूरे देश की अगर आप देखिए तो जो आंकड़े हैं वह हमारे विकास की बिल्कुल दूसरी कहानी कह रहे हैं। जिस तरह का चमचमाता हुआ विकास MODI सिर्फ ट्रंप या पूरी दुनिया को दिखाना चाहते हैं, हकीकत बिल्कुल उससे अलग है। ग्लोबल HUNGER INDEX में दुनिया के 117 देशों का आंकड़ा होता है और उसमें भारत का स्थान 102वां है। यानी भुखमरी के मामले में हमने पाकिस्तान, नेपाल सब देशों को बहुत पीछे छोड़ दिया है। भूख से बिलबिलाते बच्चों की संख्या खौफनाक ढंग से 2014 और 2018 के बीच में बढ़ी है। देश में दो साल तक के जो 90 फीसदी बच्चे हैं वे भीषण रूप से कुपोषित हैं। इसे कहा जाता है चाइल्ड वेस्टिंग रेट, यानी लंबाई के मुताबिक वजन का अनुपात, जो पूरी दुनिया में सबसे खराब भारत के बच्चों का है। अर्थव्यवस्था लगातार रसातल पर है। ऐसे में अहमदाबाद में जो इस तरह का पॉम्प शो हो रहा है, करोड़ों रुपए हमारी जेब से खर्च हो रहे हैं, जिस पर एक भी सवाल न मीडिया उठा रहा है न नेता उठा रहे हैं। इसने निश्चित तौर पर हमारी संवेदनशीलता पर एक बड़ा प्रश्न चिन्ह लगाया है। गरीबी भुखमरी का चर्चा हुआ है तो आपके साथ हम एक और अहम जानकारी साझा करना चाहते हैं। यह इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इसका सीधा ताल्लुक नए नागरिकता संशोधन कानून, जिस तरह के दस्तावेजों की बात हो रही है, उससे जुड़ा हुआ है। ऐसे समय जब देश भर में जो NRC है, NPR है और CAA है, उसको लेके गहरा असंतोष जाहिर किया जा रहा है, बताया जा रहा है कि जिस तरह की टेक्निकलिटीज में नागरिकता को डाला जाएगा, इससे बड़ी आबादी प्रभावित होगी, अपने अधिकारों से वंचित होगी। ऐसे में JHARKHAND से यह रिपोर्ट आना बेहद अहम है। यह रिपोर्ट उस समय की है जब जो पिछली भाजपा की सरकार थी वहां पर उसने राशन कार्डों को एक फर्जी घोषित किया था और फर्जी इस आधार पे घोषित किया गया था कि इनका जो आधार कार्ड है उससे लिंक सही नहीं हो पा रहा था। यह रिपोर्ट बताती है कि जो 88 फीसदी आंकड़े थे जिनको घोषित किया गया था कि ये फर्जी हैं, वे सही थे।
यानी किस तरह से जो लोगों की जिंदगियाँ हैं उनको एक्सक्लूजन पर नहीं छोड़ा जाना चाहिए था, उन्हें राशन के अधिकार से महरूम नहीं किया जाना चाहिए था, लेकिन यह सब किया गया। राशन कार्ड को रद्द करने का काम 2016 में JHARKHAND की भाजपा सरकार ने शुरू किया था और उसके एक बहुत बड़ा आधार ये बताया गया था कि बड़े पैमाने पर जो गरीब हैं वह झूठे कार्ड बनाकर राशन उड़ा रहे हैं, देश की संपत्ति पर कब्जा कर रहे हैं। यहाँ हम आपको याद दिला दें कि JHARKHAND में इसी दौरान 18 लोगों की भूख से मौतों की खबरें आईं, जिसे जो राइट टू फूड के एक्टिविस्ट हैं उन्होंने उसका डॉक्यूमेंटेशन किया और उस पर वो लगातार बोल रहे थे कि जिस तरह से राशन से लोगों को वंचित किया जा रहा है, इसने भूख की मौतों का ग्राफ इस इलाके में बढ़ाया है। यहाँ शायद आपको याद हो 11 साल की संतोषी का चेहरा जो भात भात कहते मौत की नींद में सो गई थी। ये सारे आंकड़े जो इस समय बाहर आ रहे हैं, इससे यह साबित हो रहा है कि JHARKHAND को जिस तरह से भुखमरी में ढकेला गया, जिस तरह से ये मौतें हुई, इनका सीधा-सीधा कनेक्ट जो आधार से राशन कार्ड को जोड़ने की कोशिश हो रही थी, गरीबों को बाहर निकालने की कोशिश हो रही थी, बीपीएल का आंकड़ा दुरुस्त करने की कोशिश हो रही थी, उसकी वजह से हुआ था। और तकरीबन ऐसा ही माहौल इस समय नागरिकता से जोड़ने की जो कवायद चल रही है, दस्तावेजों को जो जोड़ने की बात चल रही है, उससे जुड़ा हुआ है। यह कितना घातक हो सकता है, इससे कम से कम अभी जो रिपोर्ट आई है, एक बार यह दोबारा साबित हुआ है। दोस्तों, कुछ बेहद परेशान करने वाली खबरें आपके साथ शेयर कर रही हूं। जिस देश में सरकारों के पास सीवर और सेप्टिक टैंक को साफ करने के लिए आधुनिक तकनीक का कोई विकल्प नहीं है, कहीं पर भी जहां उसका इस्तेमाल नहीं हो रहा, जहां भारतीय नागरिक गटर में मरने के लिए मजबूर हो रहे हैं, वहां देखिए जो सरकार है वह किस तरह से काम कर रही है। सरकार ने स्वच्छ भारत अभियान के तहत सैनिटेशन वर्कर यानी सफाई कर्मचारियों के लिए जीपीएस लगा हुआ एक ट्रैकर बनाया है। तमाम सफाई कर्मचारियों को इसे पहनने पर मजबूर किया जा रहा है। मकसद इसके जरिए उन्हें ट्रैक किया जाना। वे देखना चाहते हैं कि जो सफाई कर्मचारी हैं वह किस तरह का काम कर रहे हैं, सफाई ठीक कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं। आपको यहाँ मैं बताना चाहूंगी कि जो ट्रैकर है इसमें माइक्रोफोन लगा है, इसमें वीडियो है, यानी जिस समय भी सरकारी अधिकारी से लेकर ठेकेदार सफाई कर्मचारी से महिला या पुरुष बात करना चाहता है, वीडियो पे उसे देखना चाहता है, वह उसे देख सकता है। यह सीधे-सीधे किसी भी कर्मचारी की प्रिवेसी का उल्लंघन है।
यह सीधे-सीधे आधुनिक किस्म की गुलामी है, जहां पर आप जो अपने कर्मचारी हैं, और ख़ास तौर से ये प्रक्रिया लागू की गई सफाई कर्मचारियों के लिए, क्यों? क्योंकि सरकार का मानना है कि सफाई कर्मचारी ही सबसे बड़े पैमाने पर काम चोरी करते हैं, सफाई नहीं करते, उन्हें ट्रैक करना बहुत ज़रूरी है। अभी तक कितने लोग सीवर और सेप्टिक टैंक में मरे हैं, इसका आंकड़ा सरकार के पास नहीं है। अभी तक लोग कितने सफाई कर्मचारी हैं, इसका आंकड़ा सरकार के पास नहीं है। लेकिन सफाई कर्मचारी कहाँ जा रहे हैं, कैसे जा रहे हैं, उनको ट्रैक करने के लिए लाखों करोड़ों रुपए खर्च करने के लिए सरकार तैयार है। इस पर सफाई कर्मचारी आंदोलन के बेजवाड़ा विल्सन ने जो ट्वीट किया वह देखने लायक है। वह बताता है कि किस तरह से जातिगत सोच के तहत आधुनिक स्लेवरी, गुलामी की तरफ सरकार बढ़ रही है। दलितों पर अत्याचार की बर्बर घटनाएं हमारे सामने आ रही हैं। इसका एक उदाहरण हमें राजस्थान के नाहौर जिले में, वहां पे जो दलित युवकों को जिस तरह से मारा गया, जिस तरह से उनके गुप्तांगों में पेट्रोल डाला गया, इसमें देखने को मिला। जो घटना है वह तो बर्बर है ही, और उससे ज्यादा बर्बर है वह वीडियो जिसमें जो लोग यह कर्म कर रहे हैं वे हंसते हुए दिखाई देते हैं। सबको पता है कि उनका कुछ नहीं होगा। इसी तरह से कानपुर में, कानपुर देहात में एक जो घटना सामने आई है कि जो भीम कथा कहने का वहां चलन है, उस पर जो दबंग जातियों के लोगों ने किस तरह से हमला किया। जो आंकड़े सामने आए हैं उससे पता चलता है कि 25 से 30 लोगों की, जिसमें महिलाओं की संख्या भी बहुत ज्यादा है, उनकी बर्बर पिटाई की गई। अस्पताल में तमाम लोग अभी भी एडमिट है। वहां पर महिलाओं के पैर, हाथ सब जगह प्लास्टर है, सरों पर हमला किया गया और इसकी सिर्फ एक वजह थी कि जो दबंग जातियां हैं उन्हें इस भीम कथा से बहुत दिक्कत थी। उनका कहना था कि वह अलग से भीम कथा कैसे कह सकते हैं और उनके भगवानों को कैसे नहीं मान सकते हैं। दोस्तों, ये जो पूरा माहौल बनाया जा रहा है हमारे इर्द गिर्द, इससे एक बात तो साफ है कि हमला सिर्फ एक कौम पर नहीं है। इसके निशाने पर अगर अल्पसंख्यक हैं, मुसलमान हैं, वहीं दूसरी तरफ महिलाएं हैं और दलित हैं। दोस्तों, एक बात बहुत साफ है कि देश के लोकतंत्र पर, वैज्ञानिक सोच पर, जाति प्रथा को तोड़ने की जो पूरी कोशिशें हैं उस पर हमला बहुत तेज हुआ है और निश्चित तौर पर इसके निशाने पर अल्पसंख्यक हैं, मुसलमान हैं, दलित हैं, आदिवासी हैं।
और इसीलिए हमें लगता है कि इनका जो प्रतिरोध है वह भी तेज हुआ है और वहीं से यह लगता है कि जो सच को दबाने की कोशिश है उसके खिलाफ सच को बचाने की जो कोशिशें हैं वह तेज हो रही हैं। ऐसी ही यह कोशिश हमारे और आपके सहयोग के साथ चल रही है। उम्मीद है आप देखेंगे, शेयर करेंगे खोज खबर को, लाइक और सब्सक्राइब करिए न्यूज़ क्लिक को। शुक्रिया।